दोस्तों बहुत दिनों से हमें स्मार्ट वॉच्छ इसकी वीडियो करते ही आ रहे हैं और आप मैंसे काफी लोगों का एक कोश्चन मेरे पास हमेशा आता है कैसी वॉच्छ के अंदर जीपियस है या फिर नहीं है तो आज की वीडियो के अंदर हमारे पास एक स्मार्ट वाच है या आती है ट्रूक के तरह से और इसके अंदर आता है GPS और ये है Horizon अब ये जो वाच है लगबख एक वीक पहले मेरे पास आ गई थे और हम इसको लगातार यूज़ कर रहा हूं और कैसा इसको ओवर्विव और वाच कैसी देख में मिलती है थोड़ा सा नजदीक से देखते हैं इस वाच को और उसकी बात बात करते हैं इसकी बाच के बारे में तो गाई बॉक्स कुछ ऐसा देखने को मिलेगा ट्रूक होराइजन और यहां पर लिखा हुआ है बिल्ट इन जीपिएस प्रीशियस जीपिएस एडवेंचर स्मार्ट वाच और पीछे कुछ फीचर बगरा दे रखें वाक्स के अंदर आपको डॉ इन डिजाइन की सबसे पहले यहां पर बता दूसकी जो डिजाइन है वह फैमिल जो वाच इस अभी आ रहे हैं उसे थोड़ा सा डिफरेंट है और इसकी जो स्ट्रैप वगरा है वो चेंज नहीं होते होते तो है मतलब लेकिन यहां पर स्कूरूज वगर आपको देखने के सब्सक्राइब करते हैं इसकी डिस्प्ले की मामले में यहां पर आपको 1.69 इंचिस की डिस्प्ले मिलती है और यहां पर कुछ पीक ब्रैटनेस वगरा नहीं बताई हुए लेकिन जो ग्लास है वो कर्व है अगर आप इस तरीके से देखो तो यहां पर आपको कर्व देखन के साथ आती है वागे पीछे की तरफ कुछ सेंसर वगरा देखने को मिलेंगा और यह मतलब इतना ही आपको देखने को मिलेगा और इसका भी एक फायदा भी और रुकसान भी है यह दोनों चीज़े में बता हूँ आपको बागे तो इसके ओवर वीव की बात कुर तो यहां साइड में आपको एक बटन मिलता है जो मेन्यू वगरा के लिए काम आएगा फिर बैक करने काम आएगा बाकी और भी यहाँ पर कुछ नहीं है और हाथ के अंदर बता दू फिटिंग वाइज मेरे हाथ में तो काफी बड़ी है तरीके सारी है लेकिन बता दू जिनके हाथ क प्लेस नहीं होते जब यह नुखसान है तो एक नजब मार रहे ते इसके सबसे पहले वाच मेनी और यूई वगरा कैसा इस वाच का क्योंकि यह बहुत ज़रूरी है क्योंकि काफी लोगों को उससे बहुत उम्मीद होते हैं तो इसकी बारे में बात करते हैं तो गाई सबस उसके response की तो touch response बहुत ही smooth है कोई भी option यहाँ पर lag करता हूँ और नहीं face होगा और बहुत smooth तरीके से यह काम करती है इसके बाद अगर बात करूँ watch menu की तो उपर से नीचे की तरफ जाओगे तो notification वाला जो पैनल हो खुलता है नीचे से उपर की तरफ जाओगे तो control center है होला सा new लगेगा इस वाच के अंदर बाकि जब आप राइट की तरफ स्वाइब करोगे तो यहाँ पर आपको एक्टिविटीज मूजिक कंट्रोल वैदर फोरकास स्लीप मोनिटरिंग ब्लड ऑक्सिजन बीपी का ऑप्शन और HR मोनिटरिंग का जो ऑप्शन है वह मिल जा से बाइट और बैक जाएंगे उनके बाद मुजिक कंट्रोल वैदर फोरकास मैसेच और यहां पर आपको फॉसलीट ब्रैतनेस यहां पर आप को वाच फेसेज और सैटनिक का उब्सक्टे का मिलता है जबखिया पर यहां पर कोई भी अलग से वाच फेस नहीं खुलेगा लेकिन यहां पर पांच मिनट के लिए आपकी जो स्क्रीन है वह हमेशा ओन रहेगी तो यह वाला जो आपशन है वह मिल जाता है बागे दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ की फीचर की कि वाच के अंदर क्या क्या फीचर आपको मिल जाएंगे तो सबसे पहले यहां पर आपको 100 प्लस वाच फीचर है वो इसके अंदर मिल जाता है और कस्टमाइजेशन का ओप्शन भी यहां पर आता अपनी फोटो वगरा य सकते हो पहन के और even swimming भी कर सकते हो कि काफी लोग उससे शुप से मिंग कर सकते हो लेकिन जादा गहराई तक और जादा देर तक आप इसके साथ नहीं रह सकते हो यह चीज होती है इसके साथ सद यहाँ पर आपको 11 sports mode बिलते हैं जहाँ पर आपको free workout वाला जो mode है वो भी इसके अंदर मिल जाता है इसके साथ सद यहाँ पर जैसे मैंने बताया था GPS इनेबल यह watch है और यहाँ पर आपको GPS and GLONASS का जो feature है वो इसके अंदर आता है और वो कैसे activate करना है इसकी बात करने हैं सबसे पहले यहाँ पर आपको sports mode के अंदर जाना है वहाँ पर आपको outdoor sports mode को select करना है और बस आपको GPS है वो एक्टिवेट हो जाता है अब यहाँ पर बता दू कि कोई map हो बगरा नहीं create होता है ना आपके phone के app के अंदर नहीं इस watch के अंदर तो वह भी यहाँ पर मिल जाते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं शुरुआत से पैड़ो मीटर की यहाँ पर पैड़ो मीटर के अंदर आपको एक्टिवीटी ट्रैक करने के लिए काफी सहुलेत मिल जाती है अगर आप 100 कदम चलते हो तो मैं कहूंगा 102 104 105 के आज-पास यह आप स्क्रीन पर देख ही पार होगे काफी अत्ता की अग्दम एक्कूरेट ही दिखाती है और SPO2 के अंदर भी आपको यही चीज देखने को मिलेगी बागी बागी बात करना चाहूंगा पहनी हुई है और आप एकदम रिलेक्स लेटे हो तो उस चीज को भी है स्लीप मोनिटरिंग में काउंट करती है इस तरह की जो वाचिज होती है इसके बाद बीपी की बात कर तो बीपी का जो ऑप्शन है वो भी यहां पर मिल जाता है और यहां पर मैंने उसको टेस्ट किय है लेकिन किसी से साथ comparison नहीं कर सकता हूं में कि क्या वो एकदम accurate दिखा रहा है या फिर आपको मतलब इसका जो sensor है वैसा ही वैसा दिखाता है तो इस चीज को हमने इस तरीके से यहां पर टेस्ट किया है बागी मैं बात करना चाहूंगा इसकी display quality की display quality indoor के लिए तो बहुत अच्छी है लेकिन outdoor में भी आपको कोई परेशान नहीं होगी इवन यहां पर कोई AMOLED डिस्प्ले नहीं है लेकिन फिर भी यहां पर आपको जो काम है वह भी परफॉर्म होता है outdoor के अंदर भी और बता दो यहां पर डिस्प्ले के जो brightness feature है मुझे ज़्यादा काम करने लग लेकिन कोई फरक नहीं पड़ता बहुत ज्यादा कि एक से आप सीधे पांच पर बहुत बड़ा फरक नहीं लगेगा ऐसे लगए एक पॉइंट से एक लेवल से आप दूसरे पर शिफ्ट हो लेकिन यहां पर जो फिफ्ट लेवल है मैं बोलूँ जाओंगा कि outdoor में अच्छ तो उस लिहाद से यहाँ पर मैं नेकाल के दे पाएगी बाकि यहां पर आपको नोटिफिकेशन काफी बढ़िया तरीकेसा आजाती है उपर की तरफ और कॉल वगएरा को पिक करने का उप्शन नहीं लेकिन कट करने का उप्शन है और आपको पता लग जाता कि कि किसकी कॉ आपको आ रही है आपके फोन के उपर आगा आपके फोन से connected है तो बागी एक नजर मारने थे इसकी एप के उपर के कौन सी आप इसके लिए आपको लगेगी तो यहाँ पर एफ फिट करके एक आप आती है जब भी आप इसको बाइव वायरा करोगे तो वहाँ पर scan कर लेना औ और आपको डाउनलोड करने का जो आप्शन है वो मिल लागा प्रुक होराइजन सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा इस एप के अंदर यहाँ पर आपको स्टेप्स वगरा देखने को मिलेगा जहां पर आपको डीटेलिंग अच्छी मिल जाती है लेकिन मैंने बता दिय अगरा आपको सबसे पहले डायल सेंटर मिलता है जहां पर आपके वाच फेसिस है और सो से ज्यादा वाच फेसिस यहां पर आपको मोर और भी दिख रहे होंगे तो बहुत सारे वाच फेसिस दिखते हैं अब यहां पर इनेबल बैक्राउंड रणिंग पर्मिशन वगरा मा और यहां पर कोर के अंदर यह अप्शन मुझे समझ में नहीं आया था इसके बास यहां पर माइन के अंदर जाते है तो परसनल इंफोरमेशन टार्गेट सेटिंग फीड़ बैक मौर ऐसा कुछ उप्शन यहां पर आपको मिल जाते हैं अब दोस्तों बात करते हैं और और काफी बढ़िया है और प्राइस सेग्मेंट की बात करो तो तीन अजी कशार रुपे के आसपास यह लाँच होगी और यहां पर अच्छी चीज़ है मैंने बताई दी लेकिन मुझे लगता है कि कुछ चीजों की इंप्रूव्मेंट जरूर होने चाहिए इसके अंदर पहला क के अंदर पता लगे तो उससे क्या होता एक और मतलब एक पॉइंट मिल जाता आप लोगों कि मतलब अच्छा लगता है कि हम इस तरीके से ट्रैवल गया तो वह काफी लोग पसंद करते हैं इसके बाद एक तीसरा जो मुझे लगता है कि AOT का फीचर आता है इसके अंदर ल लेकिन अलग से मेरे साब से कोई वाच देने चाहिए थे अगर आप AOD के अंदर दे रहे हो तो बागी जैसे मैंने बताया कि 3000 के अंदर मुश्किली ऐसी कोई वाच होगी जो आपको GPS वारा फीचर है वो देरी होगी तो उस हिल्यास से आप इसको ले सकते हो बागी बिल्ड अगर वो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज एक लाइक का बटन जोड़ दोआ देना और क्या मुझसे सहमत करते हो करते हो कि हमारी जो वीडियो की नोटिफिकेशन वो चल्दी आपको मिल जाएगी और इसके कोई पैसे नहीं लगते तो दोस्तो मैं मिलूंग आपसे एक झालक ऑल में थानर प्लीजेटेशन नहीं आपको ऑटना प्लीजे।